येस, बैंक के शेर होल्डर, थोड़ा सा सावधान रहिएगा, शायद ये बुरी खबर है, बुरी खबर in the sense, ये आपके लिए sell and exit opportunity है, जो यहाँ पर operator game खेला जा रहा है, आई ये जरा चलकर समझने की कोशिश करते हैं, सबसे पहले जो positive खबर है, इन्होंने return on asset का target काफी aggressive रखा है, अभी के लिए less than 1% है, which is not reasonable, अगर आपके पास asset है, और उनसे एक प्रतिशत से कम return मिल रहा है, तो better है आप उन assets को कहीं और utilize करें, strong growth in advance और साथ साथ में अच्छी cost efficiency से, yes bank has achieved a target for return on asset, जो की 1.1 billion fund raising exercise करने के लिए इनकी तैयारी है, इनका objective है, 0.75 by end of financial year 23 and 1 to 1.5% by financial year 2025, तो ये बहुत ही positive रहेगा, अभी के लिए इनका return on equity, जो है return on asset है, 0.4 है, तो ये बहुत कम है, इसको धीरे धीरे gradually increase करेंगे, जो की पहले 0.5 almost दुगना target और उसके बाद में 1.5 उसके बाद double target रहेगा 2025 तक, तो ये positive ख़वर माने जाएगी, fundraising इतनी आसानी से materialize नहीं हो पा रही थी, yes bank के लिए, why funds are needed, एक बात समझने के कोशिश की जगा ज़रा, deposit 14% की rate से बढ़ रहे हैं, loan सिर्फ 14% की rate से बढ़ रहे हैं, तो जब आपके loan कम demand में हैं और deposit ज़्यादा आ रहे हैं, तो आपके पा positive, but NPA is causing an issue जिसकी वज़े से उनका cash घटा चला जा रहा है, अगर आपके पास गुल्लक है, उसमें से आप पैसे निकालते रहेंगे, तो end of the day आपकी गुल्लक में कुछ नहीं बचेगा, इसलिए इनको funds की ज़रोत है, अब funds आ चुके हैं, वो अच्छी बात है इनके पास म जिसके चलते हुए stock करीब 20% बढ़ चुका है, तीन दिन के अंदर आपको पताई होगा, 1.1 billion rupees ये equity raise करेंगे, यहाँ पर Carly and Edwin के साथ में, सुनने में आ रहा है, आदित्य पुरी जी, इसके board में, डारेक्टर में सामिल भी होंगे, through help of the investment firm for ARC, stake sale confirm कर दी गई है, Carly और Edwin के लिए, but इसमें थोड़ा सा catch है, इस बात को समझने की कोशिश कीजगा, we are not very holistic and fully upbeat on this one, क्योंकि ये equity को dilute करेगा, यहाँ से, देखें, इसमें, दो हैं, दो equity तरह से निकल रहे हैं, एक equity और फिर उसके बाद में warrant, यहाँ पर, अगर हम बात करें, 369 करोड एक्विटी शे है, warrant, जो की 14 रुपे 82 पैसे के पर, इन्होंने issue किये है, और यह share authorizing capital, जो है, बहुत कम quantity से increase करें, 6200 करोड से, 8200 करोड की ही increment की दा रही है, face value 2 रुपे का share है, book value 13 रुपे 45 पैसे के आस पास है, तो book value के reference में, almost add book value ये issue कर रहे है, dilution हो रहा है, समझने कोशिश की जगा, market cap, 14 रुपे 45 पैसे के basis पर, 14 रुपे 95 पैसे के basis पर, इसकी market cap 37,000 करोड थी, number of share अगर calculate के जाए, तो इस time पर authorize number of share जो उनके है, वो 2505 करोड है, नई share होने के बाद में, इन्होंने total जो share add हुए है, वो 625 करोड, इसका मतलब 25% share holding dilute हो रही है, यहाँ पर, तो authorize capital सिर्फ 2000 से बढ़ रही है, बट यहाँ पर loan काफी जादा quantity से लिया जा रहा है, जो की 32% का increment है, 6200 से 8200 के आसपास, जो हाथ में cash आएगा, 17,000 का करीब 60% हैंड में आएगा, रेस्ट बाद में आएगा, इनके पास में, संदीप सबरवाल जी, जो की एक बहुत माने हुए investor माने जात कि given a buy recommendation is tough, giving a buy recommendation, यहाँ पर खरीदना बहुत tough रहेगा, we need to evaluate more, I would say that downside risk is now very limited, इसका मतलब यह अभी भी नीचे जा सकता है, जो हमारा नीचे का target है, वो 12-13 रुपे का है, यह यहाँ पर जाएगा ही जाएगा अभी जब इसकी यह stake sale confirm गे, upside over next 2-3 years could be substantial, यह अभी short term के लिए नहीं बोल रहे है, long term के लिए तो stock जाना ही है उपर, वो तो हम अपने channel पर शुरू से recommend करें, तीन साल के लिए अगर किसी ने खरीदना है, तो खरीद सकते हैं, but 12-13 की range, बहुत बढ़िया range इसको खरीदने के लिए, इसके उपर अभी बहुत जलदी यह 17-18 अरुपे तक काम किया है, हम इस बात की मनानी कर रहे हैं, हम Yes Bank के खुद shareholder हैं, और हम ने जो खरीदा है, वो low level पर खरीदा है, 11, 12 और 13 पर हमारी buying है, देगे 15,000 क्रोड रुपे, यहाँ पर, this will reduce the stock price once it gets metalized, अभी उससे पहले, यह news official होने से पहले, यहाँ पर, जो activity participant कर रहे हैं, वो operator है हमारी calculation के accordingly, यह 20% से जादा fall करेगा, और इसका भाव फिर से 12 और 13 तक आने की उमीद है, यह हमारा clear cut mutual fund का support है, यहाँ पर, 2021 और 2022 में, मुचलों ने काफी अच्छी quantity खरीदी है, 12 और 13 के support के range में, इस खबर का impact अभी short term के लिए थोड़ा positive है, बट यह फिर से support के आसपास आएगा, अगर आज का भाव देखें, तो 70 और 15 पैसे के आसपास गया है, काफी तकड़े volume के साथ बढ़ा है, और यहाँ पर, अगर इसी rate से बढ़ता रहा, तो दो दिन के अंदर, यह 50 day moving average, 200 day moving average के ऊपर पहुँच जाएगा, यहाँ पर, तो हमारे इसाब से, हम इसमें स शायद यहाँ पर exit लेने की कोशिश करेंगे, अब, क्योंकि volume के साथ बढ़ना, उसके बाद आप देखें, जब जब इस तरह का बढ़ोत्री आई है, आप पिछला historical data देख लिजे, यहाँ पर news based information थी, जो 12 रुपे से बढ़कर 16 रुपे तक चला गया था, उसके बाद हु सपोर्ट, 13 रुपे 54 पैसे, RSI यहाँ पर करीब 80 के उपर पहुँआ है, जो कि एक strong overboard zone है, तो यहाँ पर retail निवेश को fresh निवेश की, हम लोग बिल्कुल भी सला नहीं देंगे, operator game चल रहा है, यह actually exit opportunity है, overboard zone में आने की वज़ा से, प्लीज कंसर लो financial advisor, और अगर हमारी वी